तो दोस्तों आ चुके हैं एक नई वीडियो लेके और आज की वीडियो का कॉन्सेप्ट बहुत ही अलग है। आज कोई अपडेट नहीं है, लेकिन आज मैं आपको एक नया क्वेश्चन है जो आपके सामने रखने वाला हूँ कि क्या Device Matter करते हैं गेम खेलने के लिए। मतलब अगर आप bgmi खेल रहे हो तो आपके पास एक अच्छा डिवाइस होना चाहिए। तो आपके बहुत सारे दोस्त आपने सुना होगा कहते हुए कि यार मेरे पास अच्छा डिवाइस होता तो मैं ऐसा कर देता, मेरे पास अच्छा डिवाइस होता तो मैं वैसा कर देता। तो क्या एक अच्छा डिवाइस होना ज़रूरी है? क्या स्किल मैटर करता है या Device Matter करता है? मतलब आप सोच रहे होंगे कि हाँ भाई ऑफकोर्स Device Matter करता है, बिना अच्छे डिवाइस के आप नहीं परफॉर्म कर पाओगे गेम को। तो चलो वो तो अलग बात है, मतलब मैं वो Low End Device की बात नहीं कर रहा हूँ इतने, मतलब जिनके अंदर आपको थर्टी एफ पी एस मिल रहा है वो तो चलो जाहिर सी बात है, अगर आपको थर्टी एफ पी एस मिल रहा है तो आप इतना अच्छा गेम परफॉर्म नहीं कर पा रहे हो। लेकिन मैं अब बात कर रहा हूँ उन डिवाइस के अंदर जिनके अंदर आपको सिक्सटी एफ पी एस मिलता है। तो बहुत सारे डिवाइस है मार्केट में जिनके अंदर आपको सिक्सटी एफ पी एस मिलता है, Low End Device भी है, मिड रेंज भी है, फ्लैगशिप भी है, और फिर आपको पता है टॉप में डिवाइस कौन सा है इस टाइम। तो सारे कवर करेंगे और देखेंगे कि रिज़ल्ट क्या निकलता है। तो सबसे पहले समझते हैं एक अच्छा डिवाइस आपको चाहिए कि नहीं चाहिए। तो देखो अच्छा डिवाइस होना ज़रूरी है। स्किल है आपके पास, नो डाउट, मैं मान सकता हूँ आपके पास बहुत ही अच्छी स्किल है, लेकिन आपके पास एक अच्छा डिवाइस होना ज़रूरी है। क्यों है? क्योंकि देखो सबसे पहले बात फ्रेम रेट, अच्छा डिवाइस होगा फ्रेम रेट अच्छे मिलेंगे आपको, गेम में अच्छा आपका परफॉर्मेंस बढ़ेगी। स्क्रीन का आपका अगर हाई रिफ्रेश रेट रहेगा तो आपका टच रिस्पॉन्स बढ़ेगा, आपका मतलब ज़्यादा उसमें मूवमेंट फास्ट होगी, आपके जो रिएक्शन होते हैं वो सब कुछ फास्ट रहेगा। अब बात करते हैं साउंड, साउंड क्वालिटी की। तो साउंड क्वालिटी भी अच्छी रहेगी, जाहिर सी बात है, जितना ज़्यादा अच्छा साउंड मिलेगा आपका रिएक्शन उतना अच्छा रहेगा, आपको उतने अच्छे से पता चलेगा, तो साउंड भी आपको बहुत है। तो मतलब अच्छे डिवाइस के फ़ायदे तो हैं, लेकिन दूसरी मेन चीज़ अगर आपके पास स्किल्स ही नहीं है तो, अगर आपके पास स्किल नहीं है और मैं आपके पास एक अच्छा डिवाइस दे दूँ तो क्या वो फ़ायदेमंद है? सोचते हैं। तो भाई ये तो हो गई बात कि आपको एक अच्छा डिवाइस क्यों चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा क्वेश्चन जो आपके मन में उठेगा कि आप देखते हो कि मिड रेंज डिवाइस के अंदर भी आपको सिक्सटी एफ पी एस तक मिल जाता है बहुत ही आराम से। और उसके बाद बात करें आपके महंगे डिवाइस जैसे कि कोई गेमिंग फ़ोन हो गया, asusrog वगैरह या फिर iphone वगैरह हो गया, उसके अंदर भी आपको सिक्सटी एफ पी एस मिलता है नो डाउट। तो उन दोनों में फ़र्क क्या है? मतलब अगर आप किसी नॉर्मल मिड रेंज डिवाइस में सिक्सटी एफ पी एस के साथ खेल रहे हो और आपके अपोनेंट के पास iphone है तो कौन जीतेगा, आपको क्या लगता है? तो भाई जाहिर सी बात है iphone वाला बहुत ही आसानी से जीत जाएगा। अब इसमें देखो, इसमें स्किल का कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्किल दोनों में अगर सेम भी होगी तब भी iphone वाला बड़े आराम से जीत जाएगा। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि सिक्सटी एफ पी एस है तो फिर iphone वाला कैसे? तो देखो मेन चीज़ सिक्सटी एफ पी एस नहीं होती है, मेन चीज़ होती है आपके डिवाइस का ऑप्टिमाइजेशन कैसा है। अगर आपके डिवाइस का ऑप्टिमाइजेशन अच्छा है तो एज़ कंपेयर्ड उसका रिजल्ट भी और अच्छा देखने को मिलेगा। लेकिन एंड्रॉयड के जो डिवाइस होते हैं मिड रेंज, उनके अंदर आपको नहीं देखने को मिलता। तो अगर आप कंपेयर करें इन दोनों के सिक्सटी एफ पी एस को, तो आप कह सकते हो कि मतलब जो आपके एंड्रॉयड के अंदर सिक्सटी एफ पी एस आपको मिलता है वो एवरेज से आपको देखने को मिलता है। मतलब आप कह सकते हो बोलने का सिक्सटी एफ पी एस है वो एक तरह से, आपको मतलब इतना ज़्यादा वो देखने को नहीं मिलेगा। बाकी अगर रिकॉर्डिंग की बात करूँ मैं तो जब आप रिकॉर्डिंग करते टाइम कोई गेम खेलोगे अपने मिड रेंज डिवाइस में और एज़ कंपेयर टू अगर आप आईफोन में रिकॉर्डिंग करते हो खेलोगे तो आप डिफरेंस आपको पता चल जाएगा। जहां आपका डिवाइस मिड रेंज डिवाइस जो है वो मतलब रोने की हालत में आ जाएगा अगर आप किसी बड़े टूर्नामेंट में उसका रिकॉर्डिंग ऑन करने खेलने की कोशिश करते हो। आप में से बहुत से जितने मेरे दोस्तों के पास मिड रेंज डिवाइस है वो समझ सकते हैं मेरे मैं क्या कहना चाहता हूँ। लेकिन एज़ कंपेयर टू अगर आप आईफोन के साथ खेलोगे नो डाउट कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि उसका ऑप्टिमाइजेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो ऑप्टिमाइजेशन बहुत ही ज़्यादा जो है वो फ़र्क डालता है एक अच्छे डिवाइस के ऊपर। तो मेन चीज़ क्या निकल के आती है कि एक अच्छा डिवाइस होना ज़रूरी है। हाँ नो डाउट अच्छा डिवाइस होना ज़रूरी है। बाकी बात करें अगर आपके दोस्त कहते हैं कि हाँ अगर मेरे पास ये डिवाइस होता वो डिवाइस होता, तो मतलब इतना कोई फ़र्क नहीं आता है। अगर आप सोचोगे कि आईफोन लेने से आप कोई ज़्यादा ही प्रो नहीं बन जाओगे। अगर आप अच्छे स्किल हैं आपके पास मिड रेंज डिवाइस के अंदर भी अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हो तो आईफोन अगर आप करते हो बाई चांस कभी चेंज, तो ऐसा नहीं है कि आप एक ही दिन में बहुत ही बड़े प्रो प्लेयर बन जाओगे। आपकी परफॉर्मेंस वही रहेगी, थोड़े से इंप्रूवमेंट आएगा क्योंकि आपको गेम का ऑप्टिमाइजेशन थोड़ा और अच्छा स्मूथ देखने को मिलेगा। बाकी स्किल आपकी वही रहेगी, थोड़ी बहुत इंप्रूव कर सकते हो आप, बाकी तो प्रैक्टिस के ऊपर है। तो मतलब आपकी स्किल जो है वो आपके डिवाइस के साथ इंप्रूव नहीं होगी, स्किल तो आपकी स्किल ही रहेगी, लेकिन आपकी जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ी ज़्यादा मतलब इंप्रूव हो सकती है एक अच्छे डिवाइस लेने से। तो अगर आप सोच रहे हो कि हाँ अभी आप किसी भी एरे गहरे नत्थु गहरे को पकड़ा दोगे आईफोन और सोचो कि, कि बहुत ही ज़्यादा प्रो प्लेयर बन जाएगा एक दिन में, तो ऐसा नहीं होता। Skills matter, device matter, skills matter, both matter. तो एट लास्ट आप सबको मैं यही कहूँगा कि Device Matter करता है कि नहीं, तो Device Matter करता है। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत ही ज़्यादा हाई एंड डिवाइस होना चाहिए, मतलब आप बिना आईफोन के आप खेल ही नहीं पाओगे, खेल सकते हो। मिड रेंज डिवाइस में भी आपको ऐसे ऐसे प्लेयर देखने को मिलेंगे जिनके स्किल लेवल अगर मैं कंपेयर करूँ तो आईफोन वालों को मिनटों में हरा देते हैं। तो डिमोटिवेट नहीं होना। मेन मेरा मकसद ये है कि मैंने बहुत से अपने चलो ऐसे फ्रेंड सर्कल में ही देखी या फिर बहुत से मेरे सब्सक्राइबर दोस्त जिनके पास लो एंड डिवाइस है और वो डिमोटिवेट हो रहे हैं कि उनके पास अच्छा डिवाइस होता तो वो कर पाते। आप दोस्तों कर सकते हो, लो एंड डिवाइस से भी कर सकते हो, बस अपने स्किल के ऊपर ध्यान दो, बाकी खुद ब खुद सब कुछ हो जाएगा। तो दोस्तों यही था बस, और मेन मोटिव इस वीडियो को बनाने का यही था कि जितने मेरे दोस्त और सब्सक्राइबर जो मतलब इस टाइम डीमोटिवेट है अपने लो एंड डिवाइस को लेके और वो सोच रहे हैं कि वो कुछ नहीं कर सकते बिना अच्छे डिवाइस के, तो उनके लिए थोड़ा सा मोटिवेशन था कि दोस्तों आप कर सकते हो, अपने ऊपर विश्वास रखो, बाकी अपने स्किल के ऊपर ध्यान दो, स्किल इंप्रूव होते रहेंगे, आईफोन वगैरह आपको ज़रूर मिल ही जाएगा एक ना एक दिन यार, कोई ना कोई हो जाता है, हर कोई सक्सेसफुल हो जाता है, बस आपको काम करते रहना है। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।